जहीं दोस्तों नाया टोपीक है शांड शांड क्या है शांड हमारे कानों पर कितना इफैक्ट डलता जैसे DJ का, Airphone का और कलकार खाने का और परिवाहनों का जितने यह सारे के सारे परदोसन जो शाउंड होता है यह हमारे कान को कितनी डिशीबल तक अच्छी होता है और यह सुनने पर कोई परवहाओं ना पड़े यह ज्यादा सुनने शोरगुल होने पर हमारे कान की system जो है बिगर सकता और कान की परदा फट सकता और हमारे कानों की से अंदर से खोन भाना शुर हो जाएगा ब्लड भाना शुर हो जाता है जिस कारण से हमारे मांसिक संथुलाण अज्ची नहीं रव पाती हैं और कितनी शांड जो हमारे सरीर के लिए फैदावन है जो शांड जो है प्रासवा स्उंड रिखीवग प्रासवा जो है संकेत भेने के रूप में शाउंड का प्रियोग क्या जाता है बज़े से गठिया दर्द को ठीक करने में शाउंड का प्रियोग क्या जाता है अल्टा शोनी गराफी में किडिनियों के छुपने पत्थरों को तोरने में इत्यादे में शाउंड का प्रियोग क्या जाता घ्राक करते हैं और घरों कर चारों के शुरकषेत में एक लिफितंब करने लोगतनेर हो हुद bene तो इसे स्रक्षित कर पाता है पौधा साला में जब छोटे-चोटे ट्रंग छोटे छोड़ दिया जाता है तो चोट वह पौधा उसमें सबसे ज़्यादा बिर्धी होने लगते हैं और उसका ग्रो सबसे ज़्यादा होती है आता है शौंड शौंड जो है एक माध्यम से नहीं चलती है जब लुघू आती है यानि कि घृमते वे गती हुआ मत प्रभर कते हैं तो ऊसके कानों तब जाते हैं कि वा रेंडब मॉसंम यान घूमते गूमते जाती है यह डारेक्ट नहीं जाती है इसी शांड होता है शांड आब किसे का जाता है द्वानी को एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक जाने के लिए ठोस या द्रव या गैस की आवा सकता होता है उससे हम साउंड करते हैं मानते चलिंहें, हम सँन्ड एक तार के माधियम से भेजते हैं, यह हो सपोज वस्तो उसके माधियम बहिते हैं, यां जो है डिकट गास टेक जो हैं ग्यास होने में सब्सक्राइब सब्सक्राइब्सय टें। को कोई परभव नहीं पड़ता है द्वनी जो है हमारे उसमें जो प्रेसर पड़ता है वायू मंदल का कोई परभव उसੌ नहीं पड़ता है उसके बाद आता है और गहनतव के बढ़ने से द्वनी का वेग बढ़ जाता है घनतव को ऐसा वगरा हम जार मुझाव sabण वजा उ a speed, ज्यादा हो जाता है, उसका ग्ति बढ़ जाता है, जब धॉनी एक माध्यम से नुसरी माध्यम में जाता है उसका वेग तथा टरंग डेर बढ़ जाता है लेकिन फ्रेक्वेंसी आविर्थी नहीं बदलती है जब द्वनी एक अस्थान से दुसरे अस्थान तक संच्रित करती है उसका वेग बदल जाता है लेकिन फ्रेक्वेंसी आविर्थी नहीं बदलती है निर्वात में ध्वनी संच्रित नहीं होता है, जिस करण से चनरमा पर ध्वनी नहीं सुना देता है, जिसे चनरमाओं पर ध्वनी होता है, वहाँ पर शाउंड नहीं, वहाँ पर निर्वात होता है, जिसे भेक्यूम में कोई पड़का, भेक्यूम में ध्वनी निर्वात, य सुनाई पर दिया एक तरंग का तरंद है तो उसकी आविर्ति क्या है जो फ्रेक्व侏ंशी आविर्ति कितना होगा वत्त-पर लेंड़ी भरावड कितना ए टीन श्ट्रोंग इसको हम डारेक्ट करेंगे तो तीन सो अब इसको हम जीख सकते थीरी गुलना 10 को पावर 3 ठिक अफिर इसको गुलना एक एस्टों गुड़ावर होता है 10 to the power minus 10 होता है इसका डारेक्ट थीरी अगुलना minus 10 10 to the power 3 है तो थीरी गुलना 10 to the power minus 7 यह हो गया एस्टों इसका जो एक तरंग धेर तीन सो एस्टों है तो उसकी फ्रेक्वेंसी इतना आगा इलक्टो मैगनेटिक वेव जो है यह निर्वात तथा माध्यम में दोनों में संचरित करती है यह उदासिन होता है इसका वेव परकाश के वेव से बरावर होता है जब परकाश के वेव और इसका वेव जब आपस में जब वो दोनों संचरित करती है चलती है तो दोनों का वेग सेम होता है इसका निम्य सुद्ध लिखा जाता है इसका मान का जो है निव बराभर शी बड़न लेमड़ा सुद्ध मान लिखा जा सकता है सिटेन के अनुसार विद्धु चुमबग के तरंक उड़ जा यह से आइस्टेन ने एक फ़रवला दिया था, या बराबर, म सी एस्कौर, या बराबर म स्कौर, जहां सीव परकास का व्येग है, और, म बराबर, इस बेटा सी इस्कौर जो आता है, तो साफ एक स्थर्मान, रिनेटिव मास आता है, कुछ विद्धुत तरंग, जैसे कुछ विद्धुत तरंग का उधारन होता है जो आर एम आई राम भी यू एक्स से जी सी में चले गए मान के जले कोई विद्धुत तरंग है यानि कि तरंगों को हमको याद करने का कमबाइन है हम इस परकाल से हम याद कर सकते हैं जो हमको आसानी होगा एक फर्मुला क माधियम से रही भैक से जी सी में चले गए यह तरंग दे का घढ़ते करम से फर्मुला है यहां पर यह फर्मुला का यूज किया जाता है तो इसे हम पहले एक कोईस्टन को आपको बता रहे हैं तो एक कोईस्टन जो है निम्न में से किसका टरंग सबसे अधिक होगा निम्न तरंग देर अवरक्त का होगा अब सबसे ज्यादा तरंग देर पहले अवरक्त में होता है उसके बाद लाल में होता है उसके बाद बैगनी में होता है यह को आप असानी से याद रखे सबसे पहले सबसे ज्यादा तरंग देर अवरक्त में उसके बाद लाल में उसके बाद ब उसके बाद आगिया म से इसके बाद आग गया है माइक्रोबेव लगूत रंग का खोष किसनी किया जबएव इंट्ब ed이랑 अ कि किस ने खोष किया प्रकाश का ऊब नुटन ने ऊबएव U U Ultra Ultra violet wave प्रबेगनी किछनी के किछनी का रिटर न है उसके बाद आता है G G Amma किछनी किछनी किया विलर्ड न है उसके बाद आता है C Cosmic Cosmic रे इसका खोज अंतीरीक्स तरंग है इसका खोज किसनी किया मिनकंद आप चानते एक्सरे एक्सरे जो किया जाता है है आप सो जानते होगे आपका हडी जा कहीं का हडी टूट जाता है आपको स्वाल के बादे दॉडंशेल है जो दिए आपकी से जो है կोग थो मान्सके परवेस्ट कर जाता करेंस का अधार म कि अध्यारम किस नहीं करता है इस परकार से सब्सक्राइब देख़ा कि अम है जब हम अ다면 European K突ar Hum मेर otherwise झाले विद्धारा किषने में आपको कितना मूटा लगता है कितना मौटा लगता है या जो है आवाज जो है आपá जालिए पहली किसी मरा उसका सााउंड का जो है क्वालीटी जो आता है तो उसके संडिश के लिए कि स्ニम्क करके इसके साउंड इतना बैतरी नोगा वही होता है फ्रेक्वेंशी फ्रेक्वेंशी कि मतला तर अविर्ति को पर ती सकेंड कंपनों की फुन संख्यां आविर्दी काल आता है। इसके од lloy info का अिसका मातरक हाटण आता है फ्रेक्विंसी को सुचीत करते हैं हट जट से हटण होता है एक बराबर one बरत शकेंड या सग्या सप्विधнова फीकेंड व्राबर माइनस सुबता है उसके बाद आता है इसका मात्रक इसका एक क्वेश्चन है एक माध्यम की कन की आविर्ती 20 हट है तो वह एक मिनट में कितने देर कमपनन्ट करेंगे मन के जलिए एक माध्यम की कन है उसमें 20 हट है तो एक मिनट में कितने देर कमपनन्ट करेंगो वन सपकेन्ड मानते हैं, one second, one second बरावा, 20 हटा जाएं, तो 20 हटा जाते हैं, एक मिनट में, एक मिनट में कराएं, तो एक मिनट में कितना करेंगें, शाट, ठेक, अशाट हगोना, 20 हटा जा, शाट होना, बारह, यह इतना Compare ईत्ञ पॉर करेंगे उसकी वारा तो एक और कोशेज एक तरंग जीरो पैंट आठ सेकेंड में 24 चकणर पूरा करती दो इसकी आविरति किटना होगा कि कितना होगा जीरो पैंट आठ सेकेंड में 24 चकर पुरा कर लेता है तो उसकी फ्रेकेंशी क्या हूँ आठ सेकेंड में 0. 0.8 सेकेंड बरावर 24 चकर पुरा करते है इसी लिए एक सेकेंड बरावर होगा 24 22 बट्र जिरो पॉइंट आठ इसको पॉइंट को उड़ा है तो यहां जाम 0 निकाले आठ तिया 24 इसकाल टो 30 कितना होगा 24 चकर पुरा करते है इसका आभिर्ती कितना होगा 30 फ्रेकेंशी होगा इसका कितना आएगा 30 फ्रेकेंशी आएगा सिंपल सवाब एक आविर्ती जो है फ्रेकेंशी को न्यू द्वरा सुचित किया जाता है वन बटा आवट काल टी आवट काल टी होता है और वन बटा न्यू ती तथा एं का भुनन फल वन होतो त्रंग आविर्ती त्रंग दीश से लेकर के 20 हाजा होटर तक ध्वनी जो आता है इसमें कौन कौन सा जीव सुन सकते हैं मनुस जो है कितने देशी बल तक ध्वनी सुन सकते हैं कितने हटर तक और कुत्ता बिल्ली औ निकाल सकते हैं और सुन भी सकते हैं भोकम पोगेरे का जो त्रंग जो निकलता है कौन सी जानवर जो है उसको सुन सकते हैं और मनुस नहीं सुन सकते हैं कि क्या छंता होती है इसके बारे में बात करते हैं जैसे 20 से लेकर के 20 हाजार हाटर बीस हाटर से जो कौन ध्वनी होत इसको बोलते हैं इन फ्रांसिक वेव आस्वत रंग और इसमें 20 से लेकर के 20,000 के बीच में जो शाउंड होता है उसको बोलते है अड्वेबेल वेव शरवत रंग इसे मनुष सुन लेता है उसके बाद बहुता है कि 20,000 से उपर का जो साउंड जो आता है तो उससे अधिक का जो है उसको बोलते है अल्टा बोनिक वेव प्रास्वत रंग इसमें तरंग जो है तीन परकार से दिया गया है तो इसमें कौन-कौन सा जीव जो सुन सकते हैं स्रवत रंग इसके मनुष सुन लेते हैं कुछ जानवर पुत्ता बिल्ली इसे आविर्थी को सुन सकते हैं और इसे निकाल भी सकते हैं स्रवत रंग इसे मनुस सुन भी लेता है और इसे मनुस भी सुन करके इसको निकाल भी सकते है जानवर भी निकाल सकते है और आस्रवत रंग इसके मनुस नहीं सुन पाता है भूकम के समय उत्पन तरंग ज्वाला मुखी तरंग यह आज भी नहीं सुनता है खुछ जीव जंत शुन पाता है और वो कम के समय उत्परन त्रंग ज्वाला मुखी और त्रंग और प्रास्वत त्रंग जो आता है उसमें कौन-कौन से इसमें मनुस नहीं सब्सक्राइब नहीं को से अधिक सकते हैं और सबसे पहले डाल तन ने शीटी द्वारा और प्राश्वत तरंग की उत्परन की और प्रीजों का प्रेजुठी थे सबसे पहले जो यहां पर इसका वेड उन्क के उनल तोय करें ऐसे कद बीच के बीच के बाशवक पर ऊब्रम कर स्वाट ठाज घॉत पर लेंगिस का हना है लास्वात रंगा कित्सक्ट जगत उसके बाल है गठिया दौद करने को थेक करने लगा उसके बाद में प tresक करने में में था अल्टा पर आ जाता है और चीमनियों के काली कारखानों के भठ्रियों के काला जो हा जाता है उसमें यूज किया जाता है उसके बाद होता है कारखानों के वायू यह घरी के पाथ पूर्जे में साफ में किया जाता है और घरी के पाथ पूर्जे को सफाई जो किया जाता है इसी का rollin nере lma घड़ों के चोरों सो सुरक्षित रखने में पोभ और जो है उइसको शुरक्षित रहने के लिए आल्लठ बॉलिक वेव का ही प्दियों क्या जाता ह। उसको कोई procs करता है रहा है रहाक्य बौनिक वे इसका प्रियों को छोटे-चोटे चुंग छोड़े जाती है उसे विरदी हो जाती है और शूरसोनिक एश्पीड क्या सबसे जादा सॉंड बहतरिन होता है उसके सुपर सुनक शांड करता है प्रद्वानिक छाल करता है किसी वे वस्तों की चाल हावाओं में धोनी की चाल तीन सो बतीस मीटर पर तीस सकेंड से अधिक हो जाती है तो उसे सुपर सोनिक की चाल हुथ है जो हम नमनिकल वेड़ा जोनुकालेंगे इसका जो कोई शडाल होगा तो इसका मैं की संख्या में वस्तु की चाल बता धोनी की चाल होता जो शी चुप में 200 306 द्षानी की चाले स्पीन होता है वायू मे जब आता था थे सो 321 मीर पर स्केल होता है वायू में अल्कोहाल में जहां 223 मीटर पर थी से क्यों होता है इसके बाद आता है है यह तो आता है 243 मीटर पर 30 सकेन होता और लौह में तो 5135 130 पर 30 सकेन आता और कांख पर आता है जार चालिस meटर पर 30 सकेन आता है वैसके पर अलमुनियमें जो वैज़ा 2442 मीटर पर 30 सकेन आता इसका ब्रोग होता क़चाल होता है